तो जैसे कि हमने बताय था कि एक और पेपर लेके हम आएंगे और जिसे प्राइब आएंगे और जिन जिन लोगों के पास फिजिकल पेपर है प्लीज बीन दर फिजिकल पेपर और नोटबुक के साथ भी बिटा रेडी रही हैगा कि जहां जहां पे हम लोग वर्किंग करेंगे जहां जहां पे जो बी जुरूत होगी वर्किंग की अगर वर्किंग कोई छोटा मोटा है वहाँ पे आ सकता है तो ठीक है अगर कोई बड़ा वर्किंग है तो नोटबूक पेन के साथ प्लीज बी रेडी I hope all of you are ready online आपके पास आवाद आ रहा है I hope, yes or no Sure Okay चलो, let's start Okay चलो, कुछ बच्चों ने इसका exam अल्रेडी दिया हुआ है और जो बच्चों ने इसका exam अल्रेडी दिया है, just check कि आपका answer राइट है या नहीं जब आपको paper मिलेगा तो check कर लेना कि आपको कितना mark आया बराबर, और how many questions देखो, कई बार है ना बच्चे खुश होते हैं कि यार sir मिलेगा तो 2 mark मिलेगा तो मैं तो जाएगा तो कितना जाएगा 2 mark जाएगा, तो सखा मतलब है कि एक MCQ में अगर एक साथ में 2 mark आता है तो जाता भी 2 mark राइट, चलो TAS-Stand for the classification प्लीज बीन दे क्वेश्चन जितने भी लोगों के बास paper है वो paper में रहिए, physical paper है तो और वहाँ पे टिक मात करिया है हो, सबके माद physical paper है Yes or No? हाँ यह ना? Best paper ओके चलो, CAS Cost Accounting Standard बरावर CAS-Stand for the classification of cost CAS-1 stand for the classification of cost Cost Accounting Standard 1 में लिखा है classification of cost मलब cost जो अलग-अलग हिस्तों में divide हुआ है वो वहाँ पे बताया गया है और यह देखो Cost Accounting Standard जो है यह आपको हर हालत में पढ़ना है बरावर और आप यह देख लो कि पुराने paper हों में कितनी बार यह पुछा गया है जितनी बार पुछा है उतना भी याद रखो क्योंकि मुझे भी बता है कि एक साथ में 12345678910 अब टू अगर 2025 है तो हो सकते है याद ना रहे तो जितना पास में पुछा है उतना भी याद रख लीजिए चलो factory cost is equal to यह कहां से आ रहा है costing का question है cost sheet का question है बरबर ओके factory cost is equal to dash cost plus factory overhead बताइए चलो it is prime cost yes prime cost plus factory overhead राइट चलो ओके तो यह cost sheet से है cost sheet का format बेटा सुनो हर हालत में आपको आना चाहिए cost sheet का format मुझे यकीन है कि सबको cost sheet का format आता है और प्रैक्टिकल क्वेश्चन अभी भी ही अगर दो चार सॉल करना है तो कर सकते हो ओके over which of the following cost management is likely to have least control इन में से कौन से cost के उपर management का बहुत ही कम control होता है देखो बहुत सारे cost ऐसे होते जो controllable होते और बहुत कुछ खर्चे है से जिसका control कर सकते हो कुछ खर्चे है से जिसका control नहीं कर सकते हो क्या लगता है आपको वेजिस cost building insurance cost machinery breakdown cost और advertisement cost बोलिए this is over the reach of the following cost management is likely to have least control इन में से कौन से cost के उपर management का control इगदम लिस्ट है वाई वाई एड़रेजमेंट इस सेलिंग कॉस्ट वेजिस cost वर्करों का कॉस्ट उसके उपर management का control है येस है building insurance cost उसके पर भी है machine breakdown cost बोलो machinery breakdown cost उसके उपर हमारा control है या नहीं है एड़रेजमेंट में हमारा control नहीं है आपने बोला आपने जापान से लिया फ्रांस से लिया अगर ऐसा कोई फोरें से मशीन लिया तो machinery breakdown cost ओके variable cost आर फिक्स डाइज वेरियाबल cost आर फिक्स पार यूनिट वेरियाबल कास्ट आर फिक्स पार यूनिट आर इंशार और ओर फिक्स कॉसर कास कैसा फिक्स होता है फिक्स क्सट टोटल में फिक्स होता बड़ाबर और वो ट्रांसपोर्ट है तो वहां पे अप्रोप्रियेट कॉस्ट यूनीट कौन सा है अप्रोप्रियेट कॉस्ट यूनीट कौन सा है बता है यह रूम पर नहीं सरे तो होटल लग रहा है पेशन पर यह होस्पिटल लग रहा है तनेज किलोमेटर यह तो सामान इसके अंदर को नॉलेज अपलाई नहीं करना है इसके अंदर खाले आपको क्या करना है नंबर है और वो नंबर के सामने आपको पढ़ना है चार-पांच बार अगर उसको रिपीट करेंगे तो आपको याद रहने के चांसिस ज्यादा है चलो next which of the following item is excluded from cost account which of the following item is excluded from cost account इन में से कौन सी चीज cost accounting में हमने exclude की है बलो income tax excluded yes interest on debenture भी excluded yes cash discount be excluded yes to answer is all of these are you sure okay the following is included in financial account but not in cost account इसमें से एक चीज ऐसी है जो financial account में include है लेकिन वो cost account में include नहीं है but not in a cost account चलो carriage and freight cost account में होता है होता है excel duty होता है बोलो होता है पेटेंस होता है yes patent right of और यह है dividend paid बोलो dividend paid costing में होता है कि नहीं होता है नहीं होता है तो dividend paid एक financial item है और financial item को costing से मतलब नहीं है cost इस में मतलब नहीं है direct expenses are also called it चलिए direct expense कहा आता है cost sheet में आता है आप पहले लिखते हो direct material direct wages और direct expenses direct expenses are also called it बोलिए it is called the chargeable expense बराबर है देखिए बच्छे लोग एक ही बात बताना चाहूंगा कि बहुत सारे MCQ आपको repeat होने वाले हैं बहुत सारे SMCQ हैं जो आप धना धन कर पाएंगे अगर आपने module के question और past question बराबर से किया है just keep confidence high last के चार पात दिन में प्रिपरेशन से ज़्यादा होता है आप अपना confidence कभी न खोएं जो किया है उसके उपर भरुसा रखो अगर जो नहीं किया है उसके बारे में मत सोचो क्योंकि क्या है आपने क्या सोचा है और यार शायद मेरा वो एक थोड़ा सा topic बाकी है focus अगर जो बाकी है उसके उपर गया तो problem बढ़ेगा focus जो किया है उसके उपर करो जिन्दगी में जो हमारे पास होता है उसकी कदर करनी चाहिए कि जो नहीं होता है उसके लिए रोना चाहिए तो जो होता है उसकी कदर करो exactly it is same formula ठीक है क्योंकि लास के चार पाद दिन है तो अभी यहां पर वैसे भी आपको बहुत बड़ा changes कर नहीं सकते हो right wrong understand चलो which cost system description applies to the manufactured of to the manufacture of 20 engraved doors for the new club house at our gold course क्या लिखा है which cost system description applies कौन सी cost system की description apply होती है कहां पर जहां पर हमें क्या manufacture करना है manufacture of 10-20 engraved doors कुछ doors engraved 20 engraved doors manufacture करना है for a new club house एक नया club house के लिए at a gold course उसके लिए करना है तो यहां पर कौन सी cost system description apply होगी बोलो contract costing, process costing, batch costing और service costing इड़ी दा batch costing देखिए वापिस से मैं बोल रहा हूं costing है कैसा subject है कि जहां से mcq एक या दो mcq आपको थोड़ा सा difficult पूछेंगे लेकिन क्यूंकि आपको negative marking नहीं है कोई भी answer finally लिखके आना है are you sure? महरबानी करके एक या दो mcq की वज़े से अपना दिमाग खराब न करे, please understood और कुछ चीवे costing में ऐसी है कि जो आपको हर हालत में आप मान लोग एक तरीके से आपको रटा मारके जाना है लेकिन ऐसे mcq बहुत कम है लेकिन कुछ तो होगा आच से 10 mcq तो आपको इतना मेली जाएगा चलिए Kelsey ले लो अभी सब लोग subscription received during the year rupees 50,000 subscription received during the year rupees 50,000 subscription outstanding at the end of the year 8,000 subscription outstanding at the beginning of the year 6,000 net income from subscription will be subscription से हमारी net income कितनी होगी देखिए net income कितनी होगी उसका मतलब है के profit and loss account it means income and expenditure account में कितना जाएगा देखिए subscription received during the year का मतलब होता है ये receipt and payment account का subscription दिया है तो Kelsey ले लो receipt and payment वाला अगर आपको subscription दिया है तो आपको net income चाहिए तो आपको income and expenditure वाला चाहिए 50,000 subscription outstanding at the end of the year ये closing outstanding, closing outstanding क्या करेंगे add कर दो 8,000 और at the beginning was 6,000 less कर दो आपका answer is 52,000 ये आपकी current year की subscription की income है क्या बच्चे लोग आपका answer 52 आ रहा है yes or no to answer is 52,000 are you sure चलिए by profit and loss account we get profit and loss account हमें क्या मिलता है capital मिलता है gross profit gross loss no it is net profit the purpose of profit and loss account is only and only to find out the net profit or net loss the purpose of trading account is to find out the gross profit or gross the information for the preparation of the recipient payment account is taken from क्या लिखा है the information for the preparation of recipient payment account receipt or payment account ये बनाने का information हम कहां से लेटे वापी से पूछरो तो information for the preparation of recipient payment account is taken from बोलिये ये कहां से लेते देखो हाँ बोलिये बोलिये ओके देखिए हमें recipient payment account बनाना है तो recipient payment account में सबसे पहले क्या होता है सबसे पहले होता है opening balance बराबर है और उसके बाद आता है closing balance लेकिन यहां पे हम खाली और खाली recipient payment की बात कर रहे हैं कि अगर एक during the year अगर during the year हमको recipient payment account बना तो हम कहां से बनाएंगे हमारी cash book से बनाएंगे क्योंकि recipient payment account is exactly similar to cash and bank account अगर आपके पास cash book ready है तो cash book में सारा का सारा description दिया हुआ होगा और वही cash book ही मतलब आपका हो गया recipient payment account तो guys what is your answer? Your answer is बोलो it is cash book yes a endowment fund received by a club is a capital receipt endowment fund receipt come on guys repeat करिए endowment fund received by a club is a capital receipt ये NPO के लिए एक long term चलने वाला receipt है और ये NPO के लिए non recurring receipt है और ये record किया जाता है balance sheet liability side if income is 16,000 अगर आपकी income 16,000 है and deficit is debited to capital fund is 4,300 और deficit हमने capital fund में से less कर दिया 4,300 तो आपका expenditure कितना होगा? दिखिए आपकी income बताई गई है 16,000 और आपको finally क्या हो रहा है? deficit हो रहा है तो उसका मतलब है आपका खर्चा जो है वो आपकी income से ज़्यादा होगा तक जा कि आपको deficit हुआ? ये सर रो तो आप क्या कर दो 16,000 में जो आपकी deficit है वो less कर दो उतना आपका खर्चा हो जाएगा तो 16,000 प्लस 4,300 वाट इस और expenditure it is 20,300 सर हमारा answer सही है कि गलत है वो चेक करना है हमारा expenditure है 20,300 पे ले लो हमारा income है 16,000 उसमें 16,000 लेस कर दो तो expense में से आपने income less किया तो 4,300 आया वालब expense ज़्यादा है तो क्या हो गया deficit? what is the answer? 20,300 हमारा formula क्या है? हमारा simple formula है income minus expenditure is equal to या तो surplus या तो deficit या तो surplus या तो बोलिए गाईस income में से expense less करेंगे plus में answer आएगा तो surplus है अगर negative में answer आएगा तो वो deficit है चलो legacy are generally capitalized कुछ बोलने की जरूत नहीं है legacy are generally capitalized what is legacy guys? this is the question from NPO when when at the as per the will of a deceased person when NPO if NPO receive any amount one time can it is called a legacy? किसी भी व्यक्ति के death के बाद उनके will के अनुसार जो भी amount लिखा है वो amount जब NPO को मिलता है उसे हम क्या कहते हैं? legacy कहते हैं क्या कहते हैं? legacy कहते हैं बराबर तो legacy हमेशा क्या होता है? capital receipt होता है तो यह हमेशा capitalized होता है which of the following which of the following is is not a relevant cost? which of the following is not a relevant cost? महरवानी करके जहां जहां पे हमें जो जो working करना है working करिये please which of the following is not a relevant cost? इसमें से कौन सा relevant cost नहीं है relevant cost का मनदब यह होता है कि जब आप कुछ costing system कर रहे हो तो आपको कुछ ने कुछ relevancy है for example जब opportunity cost की बात हो रही है तो opportunity cost relevant है कि relevant it is relevant cost क्योंकि जब आप को यह opportunity छोड़ देते हो यहार मैं नौकरी करूँ कि मैं business करूँ बराबर अगर मैं नौकरी करूँगा तो यहार business का opportunity चला जाएगा अगर मैं business करूँगा तो यहार हर मैंने fix amount आता होगा वो नहीं आएगा तो यहां पे जब आप opportunity cost की बात करते हो उसका मतलब क्या है कि उसको relevant है आपके cost से बराबर है तो that is relevant cost तो इसमें से कौन सा cost relevant cost नहीं है बताइए चलो dash costing is applied in a canteen अगर आपकी college है और उसमें canteen है या कोई भी office है उसमें canteen है तो वहां पे कौन सी costing की system apply होगी क्या contract costing apply होगा क्या operating costing apply होगा process होगा बैच होगा देखो service तो यहां पर हमें उसको operate करना है तो क्या होगा बोलो यह से operate होने के लिए हमें करना पड़ेगा operating costing in case of dash costing costs are ascertained only after they have been incurred historical cost what is the answer historical cost इसको क्या लिखा है question क्या है in case of dash costing costs are ascertained only after they have been incurred जब आप cost कर लेते हो खर्चा कर लेते हो और वो खर्चा करने के बाद में आप क्या करते हो खर्चा करने के बाद में उसको ascertain करते हो ऐसा कौन सा cost है historical cost what is historical cost जब यह आप पहली बार कोई cost कर रहे हो कोई product के लिए original cost खर्चा कर रहे हो कोई asset ला रहे हो that is your historical cost चलो opportunity cost is the best example of relevant cost opportunity cost is the best example of relevant cost यही उसका answer है please tick mark करे क्या relevant cost final answer यही है इससे tick mark कर दे चलो number 21 number 21 MNN enter into the joint venture सबसे पहले बच्चा लोग सबसे पहले तो आ गया है वो time जहां पर हमें working note की जरत पड़ेगी MNN enter into joint venture M और N joint venture में entry ले रहे है where M supply the good M ने good supply किया 12,000 का and spend rupees 200 on the various expenses और 200 रूपिया बहुत सारे खर्चे का खर्चा किया N sell the entire lot N ने पुरा entire lot को sold कर दिया 15,000 में और selling expense किया 400 रूपिया बराबर है profit sharing ratio कैसा है equal है An remit to an amount due amount of remittance will be देखिए बच्चे लोग जबी जबी याद रखो joint venture का MCQ होगा और अगर उनों लोगों ने profit या loss पूछा होगा working में चूप चाप joint venture account बनाओ expense को debit में लिखो income को credit में लिखो आपको profit loss मिल जाएगा यहाँ remittance है तो आपको दो account बनाना पड़ेगा working में पहला चलो MCQ नंबर कौन सा है 21 तो finally एक ऐसा question आ गया जहाँ पे हमें working के जरूरत पड़ेगी yes मुझे यकीन है आप भी साथ में लिखेंगे एक हमें बनाना पड़ेगा छोटा सा ननना सा प्यारा सा joint venture account और दूसरा समदलो आप M की book में हो आप M की book में हो तो मैं कौन सा account बनाओगा N account बनाओगा guys कौन सा account बोलो N account चलो M और N joint venture में entry ले रे वेर M supplied goods M ने goods supply किया 12 आजार रखा M ने goods supply किया तो M क्या entry करेगा M ने goods supply किया to joint venture to goods 12 आजार बराबर बाद में उसने 200 रुपया खर्चे पे spend किया तू cash in bank 200 रुपया खर्चा किया N ने सारा माल बेच दिया 15 जर में N ने बेचा बेचा मनलब credit side buy N सारा माल बेचा 15,000 credit side बराबर माल बेचा तो income income credit side और N ने माल बेचते हुए खर्चा भी किया 400 रुपया तो N ने खर्चा किया देखो यह N मैंने credit side पे लिखा न 15 आ जा तो उसका दूसरा effect इदर N में आएगा two joint venture yes sir 15,000 और selling expense कितना किया 400 रुपया तो two N 400 यह expense है इदर debit तो N में credit by joint venture 400 sir complete yes sir चलिए अब हम करेंगे total 15,000 credit side पे 15,000 15,000 बरावर joint venture this is profit yes sir profit है जो दोनों में जाएगा हमारा PNL में जाएगा और N को मिलेगा what is the profit चलिए 15,000 less 12,000 less 600 तो it is 2400 यह आपको profit अगर यही MCQ profit वाला होता तो 2400 होता इसी में पूछा होता कि दोनों का share कितना है तो 1200 1200 होता बरावर तो N का profit N में डाल दो by joint venture 1200 चलो amount का remittance कितना होगा तो answer ready है यह आया 15,000 इधर भी 15,000 and 15,000 minus 1600 it is 13,400 what is the answer 13,400 चलो क्या option में दिया है 13,400 बच्चे लोग बताइए is it 13,400 given yes or no चलो तो your answer is 13,400 is it simple इसी में मैंने 3 MCQ बता दिया अगर joint venture का profit पूछा होता तो it is 2400 अगर कोई भी एक venture का share पूछा होता तो 1200 और रेमिटन्स पूचा है तो 13,400 दे को question एक है लेकिन MC की बहुत सारे बनेंगे चलो next Mr. P sold goods to Mr. Q for 60,000 no sir it is 6 lakh it is 6 lakh not 60 lakhs भी नहीं देखो Mr. P sold goods to Mr. Q for 6 lakh half of half of the amount will be received in cash and the balance through the bill receivable however हमने Mr. P है हमने Q को goods sold गया 6 lakh का आदा amount किस में मिला cash में मिला और बाकी का bill receivable 3 lakh 3 lakh what is the for what amount Mr. P should draw bill 3 lakhs मजाक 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 सर मजाक हमको पसंद नहीं हाँ ठीक है A person who endorse the bill is called endorse sir Sir क्या उसे हम ड्रावर नहीं कहेंगे पर word जो यूद होता है वो endorse sir होता है endorse sir the person who endorse the bill and endorse see the person to whom the bill is endorse and or sir is a giver and or see is a receiver चलो fix assets are kept in the business for for use over a long period of long time for earning income means for resale क्या fix assets resale के लिए होता है ना क्या fix assets mean for conversion into cash no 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 all of the above no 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 it is a fix assets business में लंबे पिरेड के लिए होता है ताकि वोई fix assets से हम पैसे कमा सके के डाइज यस और नो चलिए बच्छा लोग हम हादे रस्ते पर पहुच चुके हैं gross profit is equal to sir gross profit का simple formula पहला है sales minus cost of goal sir यही है right choice बाबा तो यूर आंसर इस a sales minus clothing stock ना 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 ओपनिंग stock plus purchase less clothing stock अरे मुरक gross profit पूछा है opening stock plus purchase less clothing so easy to go to the cogs होगा रे वोडिकर आंसर इस सेल्स में से क्या लेस कर दो पॉस्ट आप बुर्स होल दो क्या मल ले रास प्रॉफ टेलो को पहुत च्छला करें इंकम स्टेट मेंड ऑचरी टेबल इंस्टीटिउशन इन नोन इप इंकम स्टेट मेंड़ प्रॉफिट अंल और प्रॉफिट एंड लॉज और प्रॉफिट अंल आइड कि स्का चरीटबल का है तो income and expenditure yes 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 चलो चलो 27 if the sales are 2000 please be in the question if the sales are 2000 and the rate of gross profit on cost of goods sold इतना लंबा पढ़ने का जरूत नहीं GP on cost बस इतना ही सेल कितना है अपना 2000 का सेल है GP कितना है बोलो GP 25 टका लेकिन GP 25 टका कॉस्ट पे के selling मेडम रुकिये जरा हम आ रहे हैं वहां पे रुकिये जरा बराबर बोलो GP कितना है GP GP कितना है बताइए GP कितना है मेडम GP GP 25% on cost के on selling price on cost then the cost of goods sold will be बड़ा ही आसान है रोचक क्वेशन है देखिए इस इस यूर सेल्स 2000 बराबर यह आपका सेल है जो कितना है दो हजार है तेल में से अपने को क्या लेस्ट करना होगा जीपी लेस्ट करना होगा तो अपने को POGS मिलेगा और GP कितना है गाईज वाड़ जीपी मैं जीपी है गाईज 25% on cost कोस्ट पे 25 टका मतलब 1 4th on cost अगर यह 1 4th on cost है मतलब 1 5th on selling price है GP आपका क्या है 1 5th on selling price selling price का 20% आपकी selling price है 2000 2000 का 20% मतलब कितना हुआ 400 और जब 400 निकलेगा तो आपका COGS आजाएगा सोला सो यौर सी योजी एस इस 1,600 टेल मी वाट यो रिटन इन एक्जाम आपने एक्जाम में क्या लिखा है बताईए मैडम आप क्या लिखे क्यों क्यों असने के आउसर नहीं है प्लीस अपने अंदर के चेंपियन को जागा हो परिस्थिते कितनी भी खराब हो लडने वाले बन जाओ प्लीस बीखाएगा लडने वाले बन जाओ प्लीस बीखाएगा प्लीस तर इस नो सबस्टीट्यूट टू हडवक ठीक है इस सिंपल बात है हर क्वेश्चन को निचोड़ो क्वेश्चन में पूछा क्या है अरे क्वेश्चन के अंदर चला चेक करो पूछा क्या है प्रॉफिट नहीं पूछा है आपने सीधा सीधा दो हजार का पच्चीस टका निकाल दिया और आप बता रहे हो के 500 रूपिया अरे मेरे भाई यहां पे हमें प्रॉफिट नहीं पूछा है हमें पूछा है सीओ जीएस कितना है वाट इस फॉर्मूला सेल्स माइनट जीपी इस इकल दू सीओ जीएस सेल ऩठ करना जीपी लिसकर माइश करना जीपी बनीज़ कुस्थ दिया पंटीस टका कोस्ट का लेकिन दो तूठी सेलिंक पराई देगर प्रॉफिट टेबल आपने पढ़ा है तो आपको बता है कि अगर प्रॉफिट ट्श coffin परसेंट अन कॉस्ट है अगर वह वन फोर्द अन कॉस्ट है तो वह वन फिफ्ट अन सेलिंग प्राइज है तो दो अजर का दो जर का बिश्ट का चार सो लेस करो सी ओजिस आजेगा 1 थाउजन 600 the recipient payment account of a non-profit organization is real account is real account recipient payment account come on guys recipient payment account real account recipient payment real account recipient payment income and expenditure nominal account income and expenditure nominal account income and expenditure nominal account chaliyay toham 29 प्याप पहुचे the capital of a non-profit organization non-profit organization go capital generally amlog kya bolte equity no cash fund no finance reserve no we call it as a accumulated fund madlab capital fund what we call it as below yes chalo if rupee 1500 was outstanding at the beginning of the year towards the subscription and 10,000 is received during the year underline अंदर मेरे मेरे में तो 10,000 मुझे नहीं लग रहा है कि तर 11,000 लिखा है the subscription received 10,000 during the year आगे सवाल है okay now what is the question still outstanding in the end of the amount to be taken to recipient payment account recipient payment account में हम कितना अमांट दिखाएंगे ये, ये, इस, how much amount we will show in recipient पे मिटे कौन, yes, okay, yeah, okay, yeah, okay, yeah, how, yeah, yeah, how, how much, okay, how much, okay, how much, yeah, how much, yes, madam, आप खड़े हो जाईए, बोलो, के मुझे खाली समने ची, 11,000 इगा रॉंग अंसर, 9,000 इगा रॉंग अंसर, 10,000 इगा रॉंग अंसर, यह, इस, what we are doing, अंसर, पड़े है, मेडम बेटिये, पागा लोग इदर लिखा हुआ है, कि दूरिंग दूरियर सब्स्विशन आपको कितना मिला, 10,000 मिला, जो दूरिंग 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 एक खौपड़ी बाज क्या पूछा है अगर यही 10,000 में ओपनिंग आउट्स्टेंडिंग लेस करके क्लोधिंग आउट्स्टेंडिंग एड़ करो तो वो इंकमन एक्स्पेंडिचर का मॉंट आएगा पर वो लोगने इंकमन एक्स्पेंडिचर नहीं पूछा है गुगली है दो टांगो का बीच में से गया स्टम उखड़ गया क्या पूछा है सवाल देखे मेरी सभी लोगों से अनुरोध है इटीज माई हम्बल रिक्वेर्स तो इच एन एवरीवन वो आ लिसनिंग प्लीज अंडर्स्टेंड क्वेस्टन सवाल को देखो क्यलकुलेशन करना ही न लिए इसलिए पहले बोला तें थाओजन को आप अडरलेंग करो के तेंदाओजन रिसीवर दूरिंड रिसीटन पेमिन क्या रेक्टर करता है रिसीवरी दूरिंड यह 10,000 तर तो वह 1525 मामू बनाने के लिए लिए दिया है और आप मामू बन भी गए और आप आप आमू ब क्वेशन देगा नहीं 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 हम तो तुमको तीन सोई देंगे आओ बेटा चलो मक्षन खाओ एक किलो मक्षन तोरी यस मैं इन डाउट इन डाउट थे लगुदरेग सबस्तम देखाओ नहीं है यह थे फिर भी तो वहां आप हुदरेखाओ नहीं हुद्ध। यह भी यह था दूरिय। यह थे लोगाई उखलो अच्छो अगर यही होता कि रिसिप्टेंपेमिंट की जगा पे इंकम इने इसमें नीचर होता तो आपको करना है तेन थाउजन माइनस वन थाउजन फाइंडेर प्लस तू थाउजन फाइंडेर आप भी रॉंग जिदर आंसर आया वो भी रॉंग इस का करता है और आकि में निग और नौन कम अशन सब्सक्राइब करें इंकम फार लोग ने सवाल यह है किवूंड टीकन डू रिस इंटेंट पेटराइक नहीं तक आपने रिसूड है और इंकमेड इंटी कंसे अलेनकर जो कर कर देर का है चाहिए वो मिला यह नहीं मिला चलिए क्षीव स्कुर्च तु राइट ओप टारण एंट्री इस पास वैट डेप को राइट अप करने के लिए ऐंट्री स्कार्ट सब्सक्रें को यह ऑघु टान शब्सक्राइब करने लिए वह लिए तुमारा आंसर यह वी यह तोई प्यान minority हुआत मिलेंगे तो गड़े मुर्दे ओखड़े हैं। कि रिक्वरी ऊपेद्ध रीकवरी आप देड्ड डेड्ड ही अपक्यर इंट्री टी रहे इगे हैंड बैंक, अकॉअट डेड तो बैंटbereich को अधर रीकवरी बैंड युछ असे कंवाट ना से तबिस वह अफ्रक ने अफ्रक देडी को बढ़ाता है और हैज ने इकम? yes decrease the net income no increase the gross profit and gross profit sales को मतलब नहीं एक पीनल का मेंबर है इसी ग्राइब को होता नहीं है हाँ नेट इंकम बढ़ता है चलो a trial balance will not balance if a trial balance अपका टेली नहीं होगा कब नमबर ही परेट एंट्री इस पोस्टेड ट्वाइस तहीं एंट्री यह लिगें दो बार की cash to RAM cash to RAM दो बार किया तो trial पेदर टेली हो गए न क्योंकि आपने debit और credit में तो balance amount डाल दिया same amount डाल दिया प्लीज तो पहले में टीबी टेली पहले में टीबी टेली नमबर टू परचेज ऑन क्रेडिट बेजी डेबिट टू परचेज अन क्रेडिट टू कैश आपने goods परचेज किया credit पे तो आपकी entry होनी चाहिए purchase टू क्रेडिटर लेकिन आपने entry किया purchase टू कैश यहाँ भी टीबी टेली येस क्यों टू परचेज गया credit में cash गया तो दोनों गया ना तो ट्राइल बेलेंटेली नेक्स्ट रूपी 500 cash payment to creditor 500 cash payment to creditor आपने creditor को payment किया तो आपकी correct entry क्या है creditor to cash creditor to cash कितना 500 ये correct entry है लेकिन आपने क्या किया is debited to creditor for 50 वाव creditor को आपने 50 से debit किया and cash को 500 से credit किया आप कहां ट्राइल बेलेंटेली होने वाला है आपने debit में 50 रूपिया डाला है आपने credit में 500 रूपिया डाला है आपने भेदभाव कर दिया मेडम credit में गया 500 और debit में अमोन गया 50 answer is C your answer is D चलिए rupees 200 paid as the wages for erection of the machine should be debited to machinery का आपने erection कर रिया installation कर दिया कोई भी asset पे installation का खर्चा गरम करेंगे तो वो खर्चा वो asset में एड होगा आपका answer रहेगा machinery account debit to cash भाड में कहें उसके option पहले लिख लो machinery to your answer is machinery debit है option yes sir B भाई साब आपने कौनसा answer लिखा है yes man you have oh great bad debt is confirmed loss profit revenue none of the no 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 it's loss A and B purchase a piece of land for 40,000 40,000 का जमीन का टुकडा खरीदा and sold it for 60,000 और साथ अजार में बेच दिया दो जार इकीश की बात है कि ओरीजिनली एक हैस contributed 24,000 एने contribution कितना दिया चौबीस अजार भी में कितना दिया 16,000 what will be the profit on venture venture पे कितना profit हुआ रहे venture पे कितना profit हुआ रहे वेंचर पे कितना profit हुआ रहे तो समझ के बिलना वो क्वेशन में भी बहुत दो कन्फूदन के लिए था वो क्यू नहीं समझे we expect the perfectness capital capital को मतलब भी profit दूनने के लिए क्या चाहिए sale minus purchase 60 minus 40 20 चलिए next 37 profit दूनने के लिए खाली दोई चीज़ चाहिए expense चाहिए और income चाहिए उससे capital का जरूत नहीं हाँ statement of affairs मैं धाड़ा तो बात अलगे फिर भी answer तो वही आएगा answer वही आएगा 37 a for joint venture with b purchase goods costing rupees 2 lakh एने बी के साथ joint venture चालू किया है और दो लाग का goods purchase किया बी sold 80% of the goods for 250,000 और बी ने 80% goods दाइलाग में sold कर दिया वाव बैलेंस अब दो गूर्स वैट टेकन ओवर भाई बी डोबा बोलो बैलेंस अब दो गूर्स वैट टेकन ओवर भाई एट कोस्ट लेक्स 25% पाइंड आप दो प्रॉफिट ओन दो वेंचर सिंपल टिफ दे रहा हूँ जब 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 प्रॉफिट या लॉस दूढ़ना है जॉइंड वेंचर अकॉंट बनाओ यहां पर नहीं होगा सेट एम सी क्यू नंबर 37 वर्किंग में आ जाओ हमें क्या करना है ए और बी है चलो जॉइंड वेंचर अकॉंट चलो हमने जॉइंड वेंचर अकॉंट बना लिया वोट इसक्विशन ए फॉर जॉइंड वेंचर विद बी पर्चेस गूर कॉस्टिंग तू लेक देखिए यहां पर ना सुनो यहां पर वो रेमिटन्स वो नहीं पूछा है सेटलमेंट अमोंट नहीं पूछा है खाली प्रॉफिट ये लॉस पूछा है बराबर तो आपने गूर्ट पर्चेस किया और सीधा सीधा डेबिट में लिख दो कितना दो लाग तो यहां पर पर पर्चेस किया है तो जॉइंड वेंचर टू पर्चेस लिखेंगे चले अरे दोड़े गा रही है पहले देख लो बाद में लिख लो पहले देख लो बाद में लिख लो दो लाग का गूर्ट पर्चेस किया है बी ने कितना बेचा देखो बी सोल्ड एटी परसन अब दा गूर्ट फॉर टू लेक फिप्टी थाउजन बी ने सोल्ड किया तो क्रेडिट सेड पर लिखेंगे बाइस सेल्स या तो आप लिखेंगे बी इस ओके बी लिख रहे हो चलेगा आप कितना माल बेचे एटी परसन्ड सोल्ड और कितने में बेचा धाय लाग में बेचा एस और नो 80 परसन्ट गुर्सोल्ड रॉज लॉए प्लीज यूट राइट असी प्रतीशद माल बेचा एस थोंड ट्वेंटी परसन गूर्द अभी है और नंदर लिकाई बैल्स आप गूर्व बंदा प्वेंटी मर्स एं बिनम एस बालेन 20 मिन सेंड बैलें बैलेंस अव्ड तेकन बी एट कोस्ट लेस्ट 25 परसंट देखिए देखिए अभी बाकी का गुर्स कौन लेके गया बी लेके गया बाई बी तो मैं लिखूंगा टेकन ओवर देखिए बड़ा ही आसान है आपने गुर्स पर्चेस कितने में किया दो लाग तापकी कौस्ट दो लाग यह ना वर इजर कॉस्ट दू लाग वर इजर कॉस्ट आपने कितना प्रतिशद गूर्द बेच दिया आपने 80 परसंट बेच तो कितना गूर्स बच गया 20% तो cost का 20 तका निकालो यह आपका 2 लाख है बराबर मैंने लिखा है 2 लाख into cost का 20 तका 80% अगर आपने बेचा तो 20% बच्चा 80% बेच्चा तो 20% बच्चा तो 2 लेक into 20% यह आपका आएगा 40,000 और उसमे taken over कितने में किया cost less यह cost less 25% understand तो आपका देखो वापिसे में बोलो 2 लाख उसमें से 80% गया तो कितना बच गया 20% 2 लाख का 20% तो जो माल बचा है उसकी cost है 40,000 और वो taken over कितने में कर रहा है cost का 25 तका less में into 25% less तो वो taken over कितने में कर रहा है 80,000 में taken over कर रहा है खतम होगिया 2,80 2,80 80,000 profit देवी और सज्जनो क्या आपका यही अंसर आ रहा है क्या आपने यही लिखा है आँ तो सब बोलते है हमें पता नहीं अपने बोला है ठीक है और सब्सक्राइब अपने बोला है ठीक है और सब्सक्राइब आपके लिख क्यों में रहा है ओ रही लबाश दन अबड़ का अब अब नहीं आए और अच्छीब टूप अब रचीग और प्रॉमिस टूपे इट्स अंशर इस ए चलिए, नमबर 40, नमबर 40, अपर्चेस गूर्थ पॉस्टिंग 42,500, बीस ओल गूर्स ओर 40,000, चलिए, पर्चेस गूर्थ पॉस्टिंग 42,500, अपर्चेस गूर्थ पॉस्टिंग 42,500, बीस ओल गूर्द वर 40,000, किने माल बेचा, 40,000 वाला बेचा कितने में बेचा, तो 50,000 हुआ selling price 42,500 हुआ cost 40,000 भी हुआ cost balance goods कितना बच्चा चलो what is the balance goods 2,500 42,500 की cost वाला goods सा 40,000 की cost वाला goods हमने बेच डाला कितने की cost वाला माल बहुच गया बोलो कितने की cost वाला माल बच गया डाई डोबाओ बोलो 2,500 और ऐसा बोला गया है ऐसा बोला गया है वे टेकन ओवर बाई इस ते सेम ग्रॉस प्रॉफिट परसंट है इन दे केस ओव सेल और यह गूर्स कौन प्राइब यह तो टेकन ओवर है बरावर आपने 40,000 का माल कितने में भी करो क्रास मल्टिप्लाइ करो 2500 ईन्टू 50,000 डिवाइड बाई चाली टे माल डिवाइड बाई 25325,125 उटिथर आंसर 325 understand the main purpose of financial accounting is to maintain balance sheet to minimize taxes to keep the track of liability no to provide the financial information to shareholders trial balance is used to check the accuracy of balance sheet balance no leisure account balance yes answer is b trial balance is a list of all the leisure account which is either debit balance or credit balance which is prepared to check the arithmetical accuracy of the business money spent rupees 12 000 on the traveling expense of the director on a trip abroad for the purchase of capital asset in Japan the our director Tully plans are out for雅 मैं छोड़ने को मैंने जीट कि मेरे को भी लेकर जाओ टोक्यो तो बोले नहीं सियमें फाउंडेशन का बच्चे लोगा एक्जाम आ रहा आपको कि लेक्श्र लेना है बलटी गैं है पी डारेक्टर पोचे भी प्ली फोन आया वाई सब यह डरीक्टर्व ट्यूंग से लाना था मशीन लाना था तो क्या वो 12,000 लोग देखो अब्रोड गये 12,000 में कौन सा खंड शिलंका गये लोग शिलंका में कुछ नहीं मिलता है तो यह लोग कहीं पे तो गई अब्रोड गई अबरभर और यह 12,000 क्या खर्चा एट इस अ एक्पिटल एक्सपेंडीचर सर क्या यह मशीन की कॉस्में एड करेंगे यह समें यह रूल अलाव कर रहा है यह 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 वीच आप वीच आप इस एडर अफेक्ट और मूर अकाउंट्स निमने लिखिद गल्तियों में से ऐसी कौन सी गल्ती है जो दो या तो दो से ज़्याद को असर कारक है मैं लब असर करता है मतब इफेक्ट करता है बताईए प्लीज स्टेंड़ बुलिये ने खड़े हो जाए अब बुलिये हाव प्रू करिए कि हम नंबर वन पर जाएंगे एरर ओप कम्प्लिट ओमिशन जब कोई कम्प्लिट ओमिशन होता है उसका मतलब है कि आपका अगर एक एंट्री है समद लो बैंक अकाउंट डेबिट टू राम अकाउंट तो अगर आपने यह पोस्टिंग नहीं किया तो बैंक अकाउंट को भी अफेक्ट हो गया राम अकाउंट को भी हो गया दो अकाउंट हो गया येस अपको एंट्री करना था मशीनरी रिपैर्स तो कैश लेकिन आपने कर दिया मशीन टू कैश अंडेस्टेंड दो अकाउंट को एफेक्ट हो गया जहां जाना था वहां नहीं गया जहां नहीं जाना था वहां चला गया पोस्टिंग टू रॉंग अकाउंट रॉंग अकाउंट में गया मतलब जहां जाना था वहां नहीं जाना था वहां गया अल अब दिस कर ला पर हाव मैंने प्रूव किया बैठिये बैठिये बिरादमान होई है पोटीफाई परचेस प्राइब दो मशीन इस एट लेक नैंटी सर सवाल क्या पूचा है कैलकुलेट अमोंट अब एन्युल डेप्रिशेशन अंडर श्ट्रेट लाइन चलो परचेस प्राइब मशीन कितने में लिया एट लेक नैंटी थाउजन स्क्रिंपे लेलो आट ला इंस्टोलेशन चार्जी मेडम लेना चाहे है हां सर अंदर सर इंस्वरं चार्जी लेना चाहे है नहीं सर क्या रेस्ट लेवली लेस होगा हां 40,000 लेस एट लेक 87,000 डिवाड़ बाउसका जिंदगी पांच साल आंसर इडा 177,400 बपर्सेशन अगाउंट इस न Kern NO account depreciation account is nominal which mineral nominal original cost is 150,000 residual value is 10,000 depreciation for the third year at 10 percent per annum under the WDB method wow 150,000 into 10 percent 15,000 let's go WDB I have 135 into 10 percent 13,500 let's go WDB I have 121 funded into 10 percent third year 12,150 be it's a residual value no side per a guy who you know next bank has a directly paid 2250 for rent as per the standing instruction हमने बैंक को बोला था बैंक हमारे लिए भड़ा भर तो क्या बैंक ने अपने amount से भरा ना हमारे खाते से भरा रहे इन बी आरे स्टार्टिंग विड़ पास्बुक ओवर्ड्राफ अगर पास्बुक ओवर्ड्राफ से चालू करेंगे तो मैं यहां पे छोटा पास्बुक ओआ सबारी प्सक्रांग और पास्बुक और कैश्बुक में और मुम्तबंब deficiency में ने यहां पर के राउंड गया प्लस मेरा इखरी चाहेगा पर क्या वार्ट इस պएक क्या फारिछ Contain 2250 बरबर और 2250 एक नमबर दो नमबर जायेगा यह क्या होगा डिटक्त होगा 2250 विल भी डिड़केटर फ्रॉम पास्पूक ऑवड्राफ आंसर इस पी जरनल इंडमली और प्रामरी एंट्री जरनल इडमली दो कर रायमें ट्री डेट शाय बेग पास्पूक रिसफोर्ण डे debit side of passbook, passbook की debit side, किसको equal, cashbook की credit side, okay, debit side of cashbook, ना, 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 ट्राइवल, है, मजाक, मजाक, answer is A, बच्चो, आले, आसान, MCQ, सौल मत करो, तेक दी चैलेंच, मुझे यकीन है, कि लास्त त्री डेज, आपके लोट तो, 100-100 मार के, 3 या 4 पेपर, सौल कर डालो, या 5 पेपर, सौल करो, हर एक सब्जेक में, एवरी सब्जेक, और हर एक पेपर के अंदर, आपका बाजू में working होना चाहिए, theory का explanation होना चाहिए, कि इसका या answer क्यूं है, अगर flat rate पे directly वो question है, और उसका answer है, तो ठीक है, अगर वर्किंग नोट, अगर वर्किंग नोट बड़ा है, notebook बनाओ, still you have a time, आप हर एक सब्जेक का पात-पात पेपर सौल कर सकते हो, कोई भी पेपर सौल कर रहे हो, और अगर वो time में कोई answer नहीं आ रहा है, तो कृपिया हमें संपर्क कर सकते हैं, और हमारा help line number in the accounts है, 9-6-9-4-4-0-8-1-6, याद रहे, आप अपना नाम लिखे, और थोड़ा सा description में लिख दे, कि आप foundation दे रहे हो, right I know, but you are from which city, either Mumbai or wherever, but please contact us in case of any help, okay, goodbye for now, मिलेंगे और एक पेपर के साथ में, जै हिन, जै भारत,